कि उन्हें प्रेज़ वारता करते हुए कल बिलाब्यार चुनाओं के बाद में इसाना साधा कहा है कि जन्ता का जो समर्खन था वो महागडबंदन के उस पर उन्होंने फैसला दिया और जो चुनाय आयों ने अपना फैसला दिया वह अंडिये के समर्खन पर आप क्या कहना च किया लेकिन एक इत्तिफाक है कि एंडियों को उसके बावजूत सीट जादा मिली और हकीकत एक यह भी है कि महागडबंदन के हार की एक बहुत बड़ी वज़ा कॉंग्रेस पार्टी और MIM हैं कॉंग्रेस पार्टी जो कि 70 सीटों पर चुनाओ लड़ी और मात्र 19 सीट ला नहीं चाहिए था अगर वो लड़े हैं और तेजस्वी जी हारे हैं सीट तो कहीं न कहीं कॉंग्रेस एक बहुत बड़ी वज़ा है और MIM जो कि एक सिर्फ एक धर्म विशेश की पार्टी बन कर रहे गई है जिस तरह से नफरत फैलाती है आपकी भरती जनता पार्टी और अपनी राजनिती करती है वैसा ही सेम हाल MIM का है कि वो सिर्फ एक धर्म और एक जाती की पार्टी बन कर रहे गई है बाकी और किसी की बात वो नहीं करती है तो इन दोनों ने आज महागडबंधन को रोकने का काम कि और इस महागडबंधन के हार की बहुत बड़ी वज़ा ये दोनों पार्टियां है वही पल्लवी पटेल निसाना साधर कि विपक्षट शांत बैठा है इस पर आपका क्या और यह भी बात सगे है कि erosion शचांत बैठा हुआ है और कुछ विपक्षट ऐसे भी हैं जो बिक गए हैं और मंत्री बनकर पैठे हुए हैं हमारे सोनिलाल जी के एक सुपुत्री अनुपरिया पटेल जी जो आज मंतरी है भारती जनता पार्टी में तो ये बात सही है कि कुछ लोग डर कर बीजेपी में शामिल हो गए हैं और सत्ता कसुक उठा रहे हैं और कुछ लोग डर कर नहीं बोल पा रहे हैं जिनको बोलना चाहिए था और ज होती ऐसी पार्टी है वो चाहे उत्तर प्रदेश हो चाहे पंजाब हो चाहे दिल्ली हो हर जगा अपने हक की आवाज उठा रही है पब्लिक के लिए आवाज उठा रही है जंता के लिए काम कर रही है और जो भी गलत काम होता है सबसे जादा आवाज उठाने वाली पार्टी आम आदमी पार्टी है वो किसी मुद्दे पर भी हो बिहार चुनाम जैसे नितिश कुमार का चेरा सीम के लिए था मगर इसमें फाइदा बीजेपी को जादा मिले इसके क्या कहना चाहिए देखे बीजेपी को फाइदा क्या मिला ऐसी कितनी सीटे हैं जिसमें कुछ वोट से NDA जीता है कुछ मात्र 10-20 वोट से जीता है कितनी सीटे ऐसी हैं जो 500 से भी कम के अंतराल में रहे हैं और अभी जिस तरह से रिपोर्टे आ रही हैं उसमें बहुत बड़े घोटाले कभी सामने परदा फाश हो रहा है लेकिन यह कोई नई बात नहीं ना कि घोटाला हुआ ह है वोटों में हम लोग पिछले 2014 से लगातार देखते आ रहे हैं कि कोई ना कोई घोटाला करके ही इस वक्त तमाम पार्टियां या खास करके भारती जनता पार्टी अपने सत्ता को जो है पा रही है तमाम राजियों में जहां पर वो हार जाते हैं तो वो बैमानी करते हैं और बैमानी करके वो कहीं न कहीं जो एक इल्जाम लगता है कि खरीद फरोक्त करते हैं और सरकार को गिरा कर अपनी सरकार बनाने का काम करते हैं तो यह तो सत्ता में चली रहा है बहुत दिनों से चल रहा है तेजस्वी जी युगा नेता है, बिहार के लोगों ने भरोसा किया है उनके उपर, और उनको एक बार जबकि अभी उनको चुनाओ का बहुत जादा अनुभाव नहीं है, पहली बार उनके नेतरत में बिहार में चुनाओ हुआ है, और उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया जिस तरह से लॉकडाउन में बिहार वालों का अपमान हुआ है, जिस तरह से बिहार के लोग 2000 किलोमीटर दूर पैदल चल कर गए हैं, उनकी सुद नहीं लिया सरकारों ने, ना केंदर सरकार ने, ना वहां की राज्य सरकार ने, तो आक्रोश तो बहुत था, लेकिन ये जो अगर एक पार्टी है, तो वो चुनाव लड़ेगी, वो सतंतर है, लड़ सकती है, हमारा विरोध चुनाव लड़ने का नहीं न, हमारा विरोध जितने भी भारत में जाती और धर्म की राजनीती करने वाले लोग हैं, उसका है, आज उत्तर प्रदेश का हाल अगर आप अपनी सत्ता चलाई, लेकिन आज भी उत्तर प्रदेश को गरीब प्रदेशों में गिना जाता है, ये जब जनता को समझ में आ जाएगा, तो जनता खुद बखुद जितनी भी जाती और धर्म की राजनीती करने वाली पार्टीयां उखाल कर फेक देगी, तो ठीक है, अग उनको भी अधिकार है लड़ने का?